1852 लंदन Queen Victoria ने भारत के कूर की 11 साल के राजकुमारी के लिए God Mother बनने का फैसला किया जब वो अपने पिता के साथ लंदन गई वो England जाने वाले पहले भारतिय रोयल्स थे और वो पहली भारतिय राजकुमारी जिन्हें इसाई धर्म में परिवर्तित किया गया और Buckingham Palace में बप्तिस्मा दिया गया एक सम्मानित राजकुमारी उन्होंने ब्रिटिश राजपरिवार के साथ अंग्रेजों के साथ शाही क्रियकलापों में हिस्सा लिया लेकिन अंदर ही अंदर वो गुम्रा हुई गलत समझी गई, खो गई, अकेली रहे गई बाइस साल के उम्र में नसलिय भेदभाव, राजकुमारी बनने के लिए उन पर बनाए गए दबाव अपनी पती से धोखा और खराब स्वास्त की वजए से दुख़द रूप से उनके जीवन का अंध हो गया ये कहानी है विक्टोरिया गौरमा की The Lost Princess of Kool 24 अप्रैल 1834 को East India Company के साथ एक खूनी युद के बाद पूर को अनुबंधित कर दिया गया और राजा चिक्कावीरा राजिंद्र को हरा कर गद्दी से हटाने के बाद वारा नसी भेज दिया गया भारत की ब्रिटिश सरकार से अपना धन वापस लेने की मांग करने निर्वासित राजा मार्च 1852 में लंदन के लिए रवाना हुए अपनी बेटी के भविश्य को सुरक्षित करने के लिए राणी से उसे गोद लेनी की पेशकश की राणी विक्टोरिया ने पिता पुत्री की जोडी की शाही देख रेकी और आसानी से 11 साल की गोरमा की गोद मदर बनने के लिए तैयार हो गए और उन्हें अपना नाम भी दे दिया पात जुलाई 1852 को बकिंगहम पैलिस में कैंटरबरी के आर्च बिशप ने गोरमा को इसाई धरम का बपिसमा दिया राजकुमारी विक्टोरिया को एक भारतिय सेना के दमपती मिसिस और मेजर ड्रमंट के देखभाल में रखा गया था जिन्होंने उन्हें पढ़ना लिखना सिखाया और उन्हें पश्च में विचारों और आदर्शों में ढाला वो कथित तोर पर शर्मीली नहीं थी वो नियमित रूप से शाही जलसों में दिखी जाती थी शराप पीती थी और अंग्रेजों के साथ टांस भी करती थी इससे उनकी जिन्दिगी स्वभाविक रूप से प्रेस की नजरों में आ गई इस समय के आसपास वो बीमार भी रहने लगी गौरमा अकेली नहीं थी महारानी विक्टोरिया ने सामराज के चारू तरव से कई युवा राजगरानों को अपने परिवार की उदार छवी पेश करने के लिए वोड और गौर्ड चिल्डर्न के रूप में अपनाया था उन में से महल में दलिप सिंग और सारा बुनिटा फॉप्स अन्यर रॉयल्स अफ कलर थे सीख सामराज के अंतिम राजा महाराजा दलिप सिंग को हराया गया उन्हें इसाई धर्म में परिवर्तित कराया गया और मैं 1854 में 15 वर्ष की उम्र में उन्हें लंदन भेच दिया गया जल्दी उन्हें महाराणी विक्टोरिया ने कोद ले लिया उन्हें पर्थ शायर के ब्लाक राजकुमार का उपनाम भी दिया गया रानी और पूरे शाही परिवार ने उनकी शादी गौरम में से करवाने की पूरी कोशिश की कुईन विक्टोरिया का मानना था कि अगर इसाई धर्म में परिवर्तित दो राजसी लोग विवा करते हैं और उनके बच्चे इसाई पैदा हुए तो इससे अधिक लोगों को धर्म परिवर्तन के लिए प्रोसाहन मिलेगा लेकिन दोनों ने खुद को एक दूसरे के लिए सही नहीं पाया और दोस्त बने रहे 19 साल की गौरम मा पचास साल के कॉलनिल जॉन कैंबिल के फ्यार में पढ़ गई और 1860 में शादी कर ली अगले साल गौरम मा ने अपनी बेटी एडित को जनम दिया शाही होने के बावजूद क्वीन के गौड चिल्डरन को कमतर आंका जाता था और दूसरे कटर पन्थी के रूप में देखा जाता था गौरम मा पर उनके पिता और परिवार से मिलने पर तक प्रतिबन लगा दिया गया था गौरम मा एक मौडल अंगलिसाइस्ट राजकुमारी बनने के लिए उन पर बनाए गये दबाव से जूचती रही विक्टोरिया ने स्वेच्छा से गौरम मा को शाही देखबाल के लिए छोड़ दिया लेकिन उन्हें अपने पिता और परिवार के साथ किसी भी तरह का संपर्क रखने पर बैन लगा दिया गया गौरम मा को फॉस्टर फैमिली से फैमिली में स्थानांतृत कर दिया गया था क्योंकि उसके देखबाल करने वालों ने शाही वोड बढ़ाने की लागत और मांगों के साथ संघर्ष करना शुरू कर दिया था इसके बाद गौरम मा ने बार बार भागने की कोशिश की थी गौरम मा प्यार पाने के लिए बेताप थी एक परिवार और एक घर जिसे वो अपना कह सकती थी वो गोपनिय और स्वतंत्र जीवन चाहती थी लेकिन उनकी जिंदिगी एक गुम किशोरी के रूप में खतम हो गई उनके पती जुआ खेलते थे और उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देते थे उन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि वो एक बिना प्यार वाली शादी में फज गई है 30 मार्च 1864 को राजकुमारी विक्तोरिया गौरमा अपनी 23 जनम दिन से कुछ महीने पहले ट्यूबक लॉसस की वज़े से जिंदिगी की जंग हार गई और उनके पती उनकी मौत के तुरंद बाद उनके सारे गहने और पैसे लेकर गायब हो गई झाल